खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे कि बता तेरी रजा क्या है। नमस्कार साथियों, आज आपके बीच में आप सभी की मांग पर एक बहुत ही शानदार टॉपिक को लेकर आए हैं। अक्सर क्या है, हमने हर वीडियो में देखा, अक्सर कमेंट आ जाते थे आप सभी के कि सर जो भी इंपॉर्टेंट फार्मूला यानी बेसिक से फार्मूलाज होते हैं उन पे वीडियो बनाइए। तो वही क्लास आज आपके बीच में लाए हैं दोस्तों। तो आज का वीडियो पूरा बहुत ही शानदार होने वाला है और वीडियो को फुल वॉच कर लेना। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए आज देखते हैं जो क्या होता है कि अक्सर आप बड़े बड़े फार्मूलाज को रटने के चक्कर में छोटे जो सूत्र हैं उनको भूल जाते हैं। देखने में तो शायद आपको हंसी आएगी यहाँ पे कि इतने छोटे छोटे क्या बता रहे हैं, बट मेरे भाई क्या होता है, कोई बच्चा पैदा होता है डायरेक्टली हाई स्कूल इंटर नहीं करता है, उसके बेसिक चीज़ों को आपको समझना है। पहले जो छोटे छोटे फार्मूलाज हैं उनको समझिए, क्योंकि इनका इस्तेमाल चाहे वो कक्षा दस में हो, ग्यारह में हो, बारह में हो या फिर नाइन्थ क्लास में, यानी हर जगह पर इस्तेमाल होगा। इससे आगे भी कंपटीशन लेवल में भी आपको इनकी ज़रूरत पड़ेगी। तो चलिए यहाँ से हम देखते हैं दोस्तों कि मान लेते हैं जैसे पहला है कि क्षेत्रफल बराबर सूत्र क्या होता है, तो लंबाई गुणे चौड़ाई, क्योंकि क्षेत्रफल हमेशा किसी न किसी चीज़ का निकालना होता है। तो क्षेत्रफल यानी ए बराबर क्या होता है, क्षेत्रफल लंबाई और गुणे का चौड़ाई। देखिए यहाँ से हम एक एक चीज़ों को समझेंगे। क्षेत्रफल बराबर यानी ए बराबर एल गुणे बी। और देखिए मात्रक भी यहाँ से कवर हो जाएगा। मात्रक की बात करेंगे दोस्तों, लंबाई हो तब भी मीटर, चौड़ाई हो तब भी मीटर, तो क्या हो जाएगा इसका मात्रक मीटर स्क्वायर। बट यहाँ पे हम क्या फार्मूला को देखेंगे, ठीक है ना, मात्रक इसमें बताते चलेंगे लेकिन सूत्र को यहाँ पे पहले समझेंगे। अब दूसरा है आयतन यानी वॉल्यूम, we बराबर क्या होता है दोस्तों, यानी आयतन इसका क्या, किसी भी चीज़ का आयतन निकालना हो तो क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई गुणे ऊंचाई। तो यहाँ से लंबाई गुणे चौड़ाई और गुणे ऊंचाई। अगर बात करें इसका मात्रक तो क्या होता है दोस्तों, आयतन यानी लंबाई हो तब भी मीटर, चौड़ाई है तब भी मीटर में, और इसकी ऊंचाई हाइट होगी तब भी मीटर में ही नापेंगे, तो इसलिए क्या हो जाएगा, मीटर क्यूब हो जाएगा। तीसरा है घनत्व यानी डेंसिटी। घनत्व बराबर होता है दोस्तों द्रव्यमान बटे आयतन। यानी देखो घनत्व यहाँ पे रो से भी लिखा जाता है या डी से भी लिख सकते हैं। रो बराबर क्या होता है, द्रव्यमान और बटे में आयतन, ठीक।
अब देखिए मात्रक की बात करेंगे तो द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम और आयतन का मात्रक मीटर क्यूब हो जाएगा, तो इसलिए इसका जो मात्रक हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब। ठीक, अगला यहाँ से चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय, यानी v बराबर दूरी को हम चाहे x मान लें या x से और बटे समय यानी t। और मात्रक देखेंगे दोस्तों तो दूरी का मात्रक क्या होता है मीटर और समय का मात्रक सेकंड, तो मीटर प्रति सेकंड इसका क्या हो जाएगा, मात्रक हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि त्वरण बराबर होता है, त्वरण बराबर वेग में परिवर्तन बटे समय, यानी a बराबर हो जाता है दोस्तों a, देखो वेग में परिवर्तन यानी v है और समय t है, तो देखिए वेग का मात्रक तो पहले से ही मीटर प्रति सेकंड होता है और एक t और लग गया तो इसलिए मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर हो जाता है। ठीक, अब है कि संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग। चलिए देखिए ये यहाँ से अगर नहीं दिख रहा है तो ऊपर लिख देते हैं, इसका सिक्स नंबर का ऊपर लिख देते हैं कि संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग, यानी संवेग को P से लिखते हैं, P बराबर द्रव्यमान को M से लिखते हैं और यहाँ पे वेग है V, तो द्रव्यमान गुणे वेग। अब देखिए इसका मात्रक बात करेंगे तो द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम और वेग का मात्रक मीटर प्रति सेकंड, यानी किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड। अब चलिए यहाँ से नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, यानी बल बराबर क्या होता है, तो बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण, यानी F बराबर, F बराबर क्या हो जाता है M इंटू ए, यानी बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण। तो मात्रक द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम और त्वरण का मात्रक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, तो हो जाएगा इसका मात्रक दोस्तों किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ठीक, अब अगला चलेंगे यहाँ से, देखिए इसी का मात्रक यहाँ पे दोस्तों ध्यान देना डाइन भी होता है। अगला हो जाता है कि आवेश सॉरी आवेग बराबर बल गुणे समय, तो आवेग को यानी जे से दर्शाया जाता है, जे बराबर हो जाएगा दोस्तों बल यानी F फोर्स है और गुणे का समय, J बराबर F एन टू टी। अगर बात करेंगे न्यूटन सेकेंड इसका मात्रक, क्योंकि बल का मात्रक न्यूटन, समय का मात्रक सेकेंड। अब होता है कार्य बराबर बल गुणे बल की दिशा में विस्थापन, तो W यानी वर्क बराबर क्या होता है बल यानी F और उसके बाद विस्थापन टी, यहाँ पे चाहे डी एक्स लिख दीजिए यानी डी लिख दीजिए, या यहाँ पे विस्थापन हम मान लेते हैं आर, ठीक है, कुछ भी एफ इंटू डी भी होता है, एफ इंटू आर भी, जो आप समझेंगे यहाँ पे, ठीक, ये दूरी यानी विस्थापन है, तो इसका क्या हो जाएगा न्यूटन मीटर हो जाता है। ठीक, देखिए विस्थापन यस ही लिखेंगे तो ज़्यादा नहीं तो यहाँ पे समस्या होगी, यस यानी सबस्टेंस होता है।
चलिए अब देखिए वैसे कार्य का मात्रक जूल होता है, ठीक। और यहाँ से इसका अगर देखेंगे P यानी शक्ति बराबर P बराबर W अपान क्या होता है T। अगर मात्रक की बात करेंगे दोस्तों, कार्य का मात्रक जूल, तो जूल प्रति समय का मात्रक सेकंड, जूल प्रति सेकंड। फिर अगला है दाब बराबर बल बटे क्षेत्रफल। देखिए दाब को भी P यानी प्रेशर, P बराबर F अपान और क्षेत्रफल क्या होता है A, F अपान A। अगर मात्रक की बात करेंगे दोस्तों तो बल का मात्रक तो न्यूटन हो जाता है और ए क्षेत्रफल का मात्रक मीटर स्क्वायर, तो न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। अगला है पृष्ठ तनाव बराबर बल बटे लंबाई। ये भी आपको नहीं दिख रहा होगा दोस्तों, ये भी आपको नहीं दिख रहा होगा तो लिख देते हैं यहाँ जो बारह नंबर है, ध्यान दीजिएगा जो बारह नंबर है लिख दे रहे हैं ऊपर, इसका पृष्ठ तनाव बराबर बल बटे लंबाई लिखा है। तो पृष्ठ तनाव यानी टी हो जाता है, टेंशन यानी तनाव, ठीक। और उसके बाद टी बराबर यहाँ पे एफ अपान लंबाई क्या है एल, तो बल बटे बल का मात्रक क्या होता है न्यूटन, तो न्यूटन प्रति मीटर, लंबाई का मात्रक मीटर। अगला देखते हैं दोस्तों यहाँ से तेरह नंबर में, तो बल आघूर्ण यानी टाउ से लिखा जाता है, बल आघूर्ण टाउ बराबर क्या होता है एफ इंटू आर लिखिए या डी लिखिए, टाउ बराबर एफ इंटू आर. तो यहाँ से इसका अगर मात्रक बात करेंगे तो बल का मात्रक न्यूटन हो जाएगा और यहाँ पे क्या है आर क्या है दूरी, दूरी का मात्रक मीटर, तो न्यूटन मीटर इसका मात्रक हो जाएगा। अगला देखते हैं दोस्तों कि प्लांक नियतांक, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, इसे एच से लिखते हैं। एच बराबर ऊर्जा, ऊर्जा ध्यान दीजिएगा ई होता है और अपान आवृत्ति न्यू, इसे वी की तरह होता है, न्यू से इसे न्यू पढ़ा जाता है, तो इसका मात्रक हो जाएगा ई अपान न्यू। अब यहाँ से ऊर्जा का मात्रक क्या होता है जूल में, आवृत्ति का मात्रक हर्ट्ज, जूल प्रति हर्ट्ज हो जाएगा। अगला है कि विभवांतर, इलेक्ट्रिक में चलते हैं। देखिए यहाँ पर हमने दोस्तों ध्यान देना केवल बेसिक से फार्मूलाज को रखा है, यानी इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट का मतलब ये कक्षा बारह के लिए ऐसा नहीं है कि केवल पर्सनल बारह के लिए है या फिर ग्यारह के लिए है या फिर नौ के लिए या दस के लिए, यानी ये सभी में इसकी ज़रूरत कहीं ना कहीं लगभग हर चैप्टर में इनकी आवश्यकता होती है, ठीक है ना। इसीलिए इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम ये वीडियो बना रहे हैं आपके लिए। तो अगला है कि विभवांतर यानी V बराबर हो जाता है दोस्तों, विभवांतर बराबर यानी कार्य बटे आवेश, V बराबर W बाई क्यू। तो इसका मात्रक क्या हो जाएगा, कार्य का मात्रक जूल और आवेश का मात्रक कूलाम, तो जूल प्रति कूलाम या विभव का मात्रक वैसे वोल्ट हो जाता है।
अगला है कि प्रतिरोध बराबर विभवांतर बटे धारा, यानी आर बराबर विभवांतर को वी से लिखते हैं, धारा आई, आर बराबर वी अपान आई, अर्थात ये ओम का नियम भी है, हमने बताया था। तो आर बराबर वी अपान आई, तो मात्रक क्या देखेंगे, विभव का मात्रक वोल्ट हो जाता है दोस्तों, और धारा का मात्रक एम्पियर, तो वोल्ट प्रति एम्पियर या फिर वैसे प्रतिरोध को क्या कहते हैं, ओम। अगला है कि धारिता सी बराबर, धारिता बराबर आवेश बटे विभवांतर, यानी आवेश को क्यू, विभवांतर वी, आवेश यहाँ से कि धारिता बराबर आवेश बटे विभवांतर, अर्थात क्यू सी बराबर क्यू अपान वी. अगर मात्रक की बात करें कूलाम प्रति वोल्ट, कूलाम प्रति वोल्ट, या फिर इसी को फैरड में लिखा जाता है। धार-, धारिता का मात्रक क्या होता है, फैरड। अगला है कि वैद्युत क्षेत्र बराबर बल बटे आवेश, तो यहाँ पे देख लेते हैं अठारह नंबर में कि वैद्युत क्षेत्र यानी ई बराबर, वैद्युत क्षेत्र बराबर बल बटे आवेश, तो बल यानी F हो जाता है और आवेश यानी क्यू हो जाता है। E बराबर F अपान क्यू, चाहे वैद्युत क्षेत्र कहें या फिर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता, क्योंकि परिभाषा क्या होती है, एकांक धनावेश पर लगने वाले बल की मात्रा को ही वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। तो इसका मात्रक हो जाएगा दोस्तों, बल का मात्रक न्यूटन, आवेश का मात्रक कूलाम, तो न्यूटन प्रति कूलाम। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, और वीडियो कैसा लगा एक बार कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और वीडियो अगर पसंद आया तो दोस्तों प्यारा सा एक लाइक कर देना और प्यारा सा एक कमेंट कर देना, और अपने दोस्तों से अधिक से अधिक शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, love you, take care. और आपको जिसमें भी समस्या हो मेरे भाई, बस एक प्यारा सा कमेंट कर दिया करें कि सर इस टॉपिक में समस्या है, आप वीडियो बनाइए, हम तो हमेशा आपके लिए तत्पर हैं, क्योंकि छोड़ेंगे ना हम तेरा साथ वो दोस्तों मरते दम तक। तो दोस्तों ऐसे ही प्यार को बनाए रखें और अपने इस यूट्यूब परिवार को जल्द ही ज़्यादा ग्रो करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।